Hello everyone, welcome back on my channel that is Style by Bhumika और मैं हूं आपकी दोस्त भूमिका। I hope आप सब लोग ठीक हो, अपना ख्याल रख रहे हो, अपने घर वालों का भी ख्याल रख रहे हो। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने आई हूँ most affordable makeup kit for beginner और बहुत अफोर्डेबल रेंज में है। मैं कोई प्राइस कोड नहीं करूँगी यहाँ पे कि कितने के हैं, बट हाँ मैं आपको बताती हूँ कि आपके पास कौन कौन से प्रोडक्ट होने चाहिए। चलो बहुत लंबी बातें होगी, अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's start. सो सबसे पहले मैं स्टार्ट करूँगी या कोई भी स्टार्ट करता है वो है आपका मॉइस्चराइज़र। तो इस टाइम मैं मॉइस्चराइज़र निविया का यूज़ कर रही हूँ, जो कि अभी मेरे पास, सॉरी मैं रखना भूल गई हूँ, मैं पिक्चर यहाँ इंसर्ट कर दूँगी। आपके पास कोई भी हो, क्योंकि मॉइस्चराइज़र आपको सस्ते में भी अच्छे खासे मिल जाएंगे, मतलब दो दो सौ से लेके तीन सौ की रेंज, I think इस रेंज में आपको नायका पे बहुत सारे मिल जाएंगे, आप उसमें से कोई भी ले सकते हैं, ठीक है। मेरे पास ये है तो मैं ये बता रही हूँ आपको। फिर सेकंड क्या होता है, आपको मॉइस्चराइज़ करने के बाद प्राइमर यूज़ करना होता है, ठीक है। तो प्राइमर आप कौन सा यूज़ करो, मेरे पास ये है लैक्मे का, ठीक है, प्राइमर। ये मुझे प्राइस कोड सेवन हंड्रेड है, पर मिंत्रा से लिया था। आप देख रहे हो मैं कब से आ, अपने वीडियोस अपलोड कर रही हूँ, तब से मैं इसे यूज़ कर रही हूँ और अभी भी इसमें बहुत है, because मैं तो ये प्राइमर बहुत बेस्ट है। ऑप्शंस और आपको नायका पे मिल जाएंगे, पर ये ऑप्शन बहुत बेस्ट है, आप देखो। थर्ड आप क्या करते हो, आप या तो फाउंडेशन यूज़ करते हो या तो उससे पहले कंसीलर यूज़ करते हो, ठीक है। तो मैं क्या करती हूँ, मैं सिर्फ कंसीलर पे करती हूँ सीधे, क्योंकि मैं बता देती हूँ क्यों, क्योंकि मेरे पास है फाउंडेशन, मैं यूज़ नहीं करती, वो बात अलग है, ठीक है। तो मैं आपको दो ऑप्शन देती हूँ, ठीक है। एक तो ये आप बिगनर हैं, क्योंकि मैं बिगनर के हिसाब से कर रही हूँ इसे, तो आप दो तरीके से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये है पहला, तो ये बीबी क्रीम है, ठीक है। बीबी क्रीम आपको बहुत आराम से बहुत अफोर्डेबल रेंज में मिल जाती है। पड़ी थी मुझे वन सेवेंटी नाइन रुपीज़ की, ठीक है। वन सेवेंटी नाइन का पैक है, भी यूज़ कर सकते हो। इसका भी काफ़ी अच्छा आपको बेस मिल जाता है भी, तो आप ये यूज़ कर सकते हो अगर आप फाउंडेशन यूज़ करना नहीं चाहते हो, ठीक है। और अगर आप फाउंडेशन यूज़ करना चाहते हो तो उसका ऑप्शन ये है, जो है मेबलिन का फिट मी। मेरे पास मेबलिन का काफ़ी सारा मेकअप प्रोडक्ट है जो अभी मैं यूज़ कर रही हूँ रिसेंटली, ठीक है। तो मेबलिन का ये है फिट मी, ये है थ्री हंड्रेड टेन सन ब्रीज, ठीक है। मैं ये यूज़ कर रही हूँ, आप अपने स्किन टोन के हिसाब से यूज़ कर सकते हो। खैर मैं ये भी है थ्री सॉरी टू डबल नाइन, ठीक है। ये प्राइस है टू डबल नाइन, तो आप इसे ले सकते हो, काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छा आपको बेस मिल जाएगा इससे, ठीक है। पर आप अपने स्किन टोन के हिसाब से लेना। तो ये है टू डबल नाइन रुपीज़ का, ठीक है। अपने बेस को, मतलब अपने बेस के लिए फाउंडेशन यूज़ करते हैं। उसके बाद अपने हम अंडर आइज़ जो डार्क सर्कल्स होते हैं उसे कवर करने के लिए क्या करते हैं, कंसीलर यूज़ करते हैं। तो कंसीलर भी मैं, अगर आप मेरे वीडियोस देखते हो तो आपको पता है, जिस जब भी मैंने मेकअप की कोई वीडियो डाले हैं तो उसमें मैं तो उसमें मैंने फिटमी का ही, मेबेलिन फिटमी का ही कंसीलर यूज़ किया है हमेशा से, आपने देखा होगा। इस बार मैंने पहले मेरा जो शेड था वो टेन था, इस बार मैंने थर्टी सिक्स मंगाया है। मैं मिला के करूँगी बिकॉज़ उसमें मुझे लगता था कि थोड़ा सा वो ज़्यादा लाइट है मेरे स्किन टोन को लेके, ठीक है। तो उसको और इसको मैंने मिला के इस बार किया है, आप देख रहे होगे फ़र्क मेरा। इस बार मैंने इस आ, को मिला के किया है। इसकी प्राइस है फोर सेवन फाइव की, ठीक है। और ये मुझे पड़ा था only three zero nine rupees का, ठीक है। बहुत अच्छी डील है। अभी नायका की सेल आई थी तो उसमें मैंने इसे ऑर्डर किया था और बहुत अच्छा कवरेज देता है ये, काफ़ी अच्छे से हाइड कर देता है आपके डार्क सर्कल्स को, तो आप इसे भी ले सकते हो। कंसीलर के बाद डिपेंड करता है आप क्या करते हो, ठीक है। मैं इस तरह बता रही हूँ, हो सकता है कोई पहले आई मेकअप कर लेता है उसके बाद अपना बेस तैयार करता है। मैं पहले बेस तैयार करती हूँ उसके बाद आई मेकअप करती हूँ, तो उस हिसाब से मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। तो उसके बाद मैं क्या करती हूँ, उसके बाद मैं यूज़ करती हूँ कॉम्पैक्ट, ठीक है। अब आपने कंसीलर तो यूज़ कर लिया, उसके बाद उसे सेट करने के लिए भी तो कुछ चाहिए, तो उसके लिए मैं कॉम्पैक्ट जो यूज़ कर रही हूँ वो आपको मैंने पहले भी बताया था, वो एक्चुअली कोई ब्रांड का नहीं है, ठीक है, पर मुझे सूट कर रहा है, तो मैं आपको यहाँ पे एक इमेज लगा दूँगी, आप वहाँ पे इसे चेकआउट कर सकते हो नायका पे, वो भी मेबलिन फिट मी का ही है। आ, ये यूज़ कर लेते हो कॉम्पैक्ट। उसके बाद आप अपने आइज़ पे आ सकते हो, तो उसके लिए मैं सबसे पहले मस्कारा यूज़ करती हूँ ताकि मस्कारा सेट हो जाए, वरना वो ना लग जाता है। फिर आप जब अपने क्रीज़ और लिड पे करने लगते हो आई मेकअप तो वो लग जाता है, फिर वो उसे मैनेज करने में मेरी तो ऐसी की तैसी होने लगती है, तो इसीलिए। तो ये भी मेबलिन वाटर प्रूफ मस्कारा है ये, और देखिए इसका बहुत अच्छे से आता है। मैंने मैं फॉल्स लैशेस वगैरह कुछ भी नहीं लगाई हुई है, तब भी देखिए कितना अच्छा वो आया हुआ है, देख सकते हो आप। तो ये ले लो आप, ये मुझे कितने का पड़ा था याद नहीं है, मैं प्राइस यहाँ पे ला दाएँ कहीं भी, ठीक है। तो आप ये ले सकते हो, ठीक है। फिर उसके बाद आप आते हो अपनी आइज़ के मेकअप पे, ठीक है। तो आइज़ मेकअप के लिए मैंने अभी ये नायका के सेल में ये ऑर्डर किया है। ये L.A. Colors का है, डे To Night, ठीक है, डे To Night है, ठीक है।
और अगर आप बिगनर हो तो मुझे नहीं लगता आप बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट करना शुरू में ही शुरू कर दोगे, जैसा मैंने भी पहले बहुत शुरू बेस से किया है ताकि आ, कोई ऐसे गंदा सा मेकअप ना निकल के आए। तो बहुत नेचुरल मेकअप, वैसे भी मैं बहुत नेचुरल मेकअप पसंद करती हूँ मुझे, तो आप ये ट्राई कर सकते हो, ठीक है। L.A. Colors का है टू सेवेंटी फाइव रुपीज़ का। वैसे इसकी प्राइस को कोड है जो ये फाइव फाइव ज़ीरो है, ठीक है। तो ये मुझे फिफ्टी परसेंट ऑफ पे मिला है और काफ़ी अच्छी डील है। ये बहुत चलेगा क्योंकि मैं इतना रेगुलर तो मेकअप करती नहीं हूँ और ऑलमोस्ट सारे कलर मिल जाएंगे और इसमें बहुत सारे ऑप्शन हैं, ठीक है। तो आप इसे चेकआउट कर सकते हो और काफ़ी अच्छा है, ठीक है, बिगनर्स के लिए। फिर जब आप अपनी आइज़ को डन करते हो, आइज़ डन करने के बाद आप क्या करते हो, आप लिपस्टिक यूज़ करते हो। लिपस्टिक आप ये यूज़ करो, the creamy matte by Curl Sensational, ठीक है। तो ये उसकी है Maybelline New York, क्योंकि मैंने ज़्यादातर मुझे अच्छे लगते हैं इसके प्रोडक्ट, पता नहीं क्यों मेरे साथ सूट कर रहे हैं तो अच्छे लग रहे हैं। ये मैंने न्यूड कलर में लिया है, जैसा कि आप देख रहे हो, ये देखो, ठीक है। ये मुझे पड़ा था वन सेवेंटी नाइन रुपीज़ का आफ्टर डिस्काउंट। वैसे ये टू डबल नाइन रुपीज़ का है। मैक्सिमम डेढ़ हज़ार तक आपकी पूरी किट बन जाएगी, ठीक है, जो ज़रूरी चीज़ें हैं, ठीक है। फिर उसके बाद मैं आती हूँ, जब ये सारा टचअप हो जाता है तो फिर हम क्या करते हैं, सेटिंग स्प्रे यूज़ करते हैं। तो मैंने इस बार Swiss Beauty का ये सेटिंग स्प्रे मंगाया है। इससे पहले मैं जो यूज़ कर रही थी रही थी वो ये था वेट एंड वाइट का, ठीक है। एक्चुअली ये पूरा ख़त्म भी हो चुका है और शायद ये ऊपर से टूट गया, कैसे टूट गया मुझे आइडिया नहीं है। ये भी मुझे कुछ डिस्काउंट रेट पे ही मिला था, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैंने पहले मिंत्रा से ऑर्डर की थी, ठीक है। तो अभी मैं ये यूज़ कर रही हूँ। आज के मेकअप मैंने जो किया है उसमें यही वाला सेटिंग स्प्रे यूज़ किया और बहुत अच्छा इफेक्ट आया है। इसकी फ्रेगनेंस भी बहुत सही है यार, बहुत अच्छी है। ये काफ़ी दिन चलेगा। जैसा कि मैंने बताया कि अगर आप बहुत कम मेकअप करते हो, आ, मतलब रेयर करते हो तो बहुत चलेगा। स्प्रे पड़ा था टू फोर्टी नाइन रुपीज़ का, ठीक है। बहुत सस्ता सेटिंग स्प्रे और बहुत सही आ, सेट कर देता है पूरे मेकअप को, जैसा कि इसका नाम है, ठीक है। एलोवेरा है विथ विटामिन ई के साथ, ठीक है। एलो है, काफ़ी अच्छा है, मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा, ठीक है। इस प्राइस रेंज पे मिक्स कर लेते हो तो आप क्या यूज़ करते हो, हाईलाइटर। ये हाइलाइटर मेरा इतना चल रहा है, मुझे पता नहीं कितना और चलेगा। वेट एंड वाइट का हाइलाइटर है ये, ठीक है। ये देखिए अभी इतना सारा है, अभी कितना चलेगा मुझे नहीं पता, बिकॉज मेरा मेकअप इतना कम होता है कि ये अभी लगता है बहुत चलने वाला है, बस एक्सपायरी से पहले इसे मैं ख़त्म कर लूँ, ठीक है। तो आप ये ले सकते हो मैं इसका भी प्राइस बता दूँगी आपको, जैसा कि मुझे इसका प्राइस भी याद नहीं है, ठीक है। तो आप ये हाइलाइटर यूज़ कर सकते हो, बहुत अच्छा हाईलाइट करता है, जैसा आप देख रहे हो। एक एक्चुअली मैं तो इतना स्वेटिंग होने लगती है ना, फ़ैन ऑफ रखता है तो धीरे धीरे वो पोंछते पोंछते चला ही जाता है, वरना बहुत अच्छा है। देखिए शाइन बहुत अच्छी होती है इसमें, ठीक है। तो आप ये यूज़ कर सकते हो। और सबसे इम्पोर्टेंट, जब आप यूज़ करो तो किससे करो, देखो आई मेकअप आपने मेरा जब भी कोई वीडियो देखा होगा, मैं ब्रश का यूज़ नहीं करती हूँ, मैं कंफर्टेबल फील नहीं करती उसके साथ, तो मैं क्या करती हूँ, मैं हाथों से कर लेती हूँ। पर जो सेट करना होता है लाइक कंसीलर हो गया, ठीक है, और हाइलाइटर यूज़ हो गया, तो मैं हाइलाइटर का ब्रश नहीं यूज़ किया है, मतलब अभी तक ख़रीदा ही नहीं है, मुझे ज़रूरत ही नहीं पड़ती, मैं हो जाता है काम। तो आप बिगनर हो तो मैं भी यही आपको सजेस्ट करूँगी कि शुरू शुरू में आप बहुत सारी चीज़ें मत ले लो, बिकॉज़ आपको शुरू में ही आ भी नहीं जाएगा सब कुछ करने। हाँ, तो क्यों पैसे वेस्ट करना, अभी आप पहले हाथों का यूज़ करो, जब आप उस पर क्या बोलते हैं, थोड़ा ट्रेंड हो जाओ, थोड़ा आपको आ जाए अच्छे तरीके से, उसके बाद आप चीज़ें ख़रीदना शुरू करो। मेरा तो यही सजेशन है आपको, आप फिर वो बाकी डिपेंड करता है, ठीक है। तो मैं बाकियों बाकी हाइलाइटर और अपने कंसीलर को सेट वेट करने के लिए, कॉम्पैक्ट को सेट करने के लिए ये ब्रश का यूज़ कर रही हूँ। को अभी लगता है कि आपसे नहीं हो पाएगा तो आप हाथ से भी कर सकते हो, हल्का हल्का ऐसे ऐसे टैप करके हाथ से कर सकते हो, ठीक है। मेरे पास ब्यूटी ब्लेंडर मैं आपको दिखाऊंगी नहीं क्योंकि वो ब्यूटी ब्लेंडर नहीं है, मैं कुछ और ही मेरे पास स्पॉन्जेस टाइप का था तो मैं आज तक उसी को चला रही हूँ, मैं ले ही नहीं रही हूँ बिकॉज़ वो उससे मुझे अच्छा खासा मेरा हाथ काफ़ी सेट हो गया तो हो जाता है उससे। तो बस ये थी मेकअप किट पूरी। आ, आप ये करीबन हज़ार से पंद्रह सौ के बीच का ही है पूरा, बिगनर्स के लिए बहुत अच्छा है, सारे ब्रांड्स हैं, कोई ऐसा नहीं है कि लोकल कोई भी उठा के आपको बता दिया मैंने, ठीक है। तो बिगनर्स के लिए बहुत अच्छा है और आप इसे ले सकते हो, ठीक है। तो प्लीज़ आप मुझे ज़रूर बताना कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही या नहीं रही। अगर हेल्पफुल रही है तो प्लीज़ मेक श्योर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल को प्रेस कर लो अभी के अभी, ताकि आपको मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे, ठीक है। और प्लीज़ अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज़ के साथ मेरे वीडियोस को थोड़ा तो शेयर कर लो यार। चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए लव लव, बाय बाय।